हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आप अपनी कैलकुलेशन को कैसे फास्ट कर सकते हैं। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के टाइम में आपकी कैलकुलेशन अगर स्ट्रॉन्ग है, फास्ट है, तो आप पेपर को जल्दी क्रैक कर सकते हो। और ये बहुत ईजी फंडा है कि अगर आपकी कैलकुलेशन फास्ट है तो पेपर आपका बहुत जल्दी सॉल्व हो जाएगा। इसके लिए मैं आज आपको एक टिप्स बताने जा रहा हूँ, एक फर्स्ट short trick जो मैं आज आपको फर्स्ट short trick बताने जा रहा हूँ वो ये है कि टू डिजिट की टू डिजिट की जो कैलकुलेशन होगी, टू डिजिट की कैलकुलेशन को कैसे फास्ट करना है। टू डिजिट की कैलकुलेशन मीन टू से, जैसे मैं आपको लिख दूँ यहाँ पे ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई थर्टी फाइव, तो इसका क्या आंसर आएगा। सो मैक्सिमम स्टूडेंट इसको क्या करेंगे, कैसे कैलकुलेट करते हैं हम, जो नॉर्मल हमें हमारी क्लासेस में स्कूल में पढ़ाया जाता है कि इसको फाइव फाइव ज़ा twenty five and two and ten, this is twelve, okay, and this is and five three ज़ा fifteen, one remainder, and three two ज़ा six and one seven, and this is five five two seven and seven one eight. तो इसको करने में ऐसा करते करते आपके कम से कम एक मिनट तो चला जाएगा। ओके, एक मिनट इस कैलकुलेशन को लग जाएगा, एक नहीं लगेगा, चालीस सेकंड तो आपके लगेंगे लगेंगे। सो ये कैलकुलेशन फास्ट हो जाती है। सो हम इस कैलकुलेशन के ऊपर नहीं चलेंगे, हम क्या करेंगे, हम इसको short trick में करने की कोशिश करेंगे। और ये दोस्तों जो मैं short trick बताने जा रहा हूँ ये सारी कैलकुलेशन पे एप्लीकेबल होगा, चाहे टू डिजिट की आप जो भी कैलकुलेशन करते हो उसमें सभी में एप्लीकेबल है। आइदर आप, जैसे मैं आपको बोलूँ कि आप 72 Multiply 84, जैसे ये है, अब ये कैलकुलेशन कैसे करनी है, इस तरह की कैलकुलेशन करने के लिए आपको टाइम कम होता है, कैसे आप इसको इजीली कर सकते हैं यही आज हम सीखेंगे। सो चलो दोस्तों, इसके लिए हम स्टार्टअप से शुरू करते हैं। इसका बेस क्या है, अगर आप बेस को थोड़ा सा टाइम ट्राई करते हैं, एक या दो दिन ट्राई करते हैं, मैं आपको लिख के दे सकता हूँ कि आप अपनी कैलकुलेशन को 10 से 15 सेकंड में कर सकते हैं। चलो तो पहला एग्जाम्पल हम लेते हैं 22 Multiply 22 अगेन। अब सेम डिजिट है, सेम डिजिट को कैसे मल्टीप्लाई करना है। अब आप भूल जाइए आपको जो सिंपल स्कूल में करवाया जाता है। चलो तो आपको करना क्या है, डायरेक्ट डिजिट को मल्टीप्लाई करना है। डायरेक्ट मीन टू से ऊपर वाले को डिजिट, ऊपर वाले डिजिट को नीचे वाले डिजिट से मल्टीप्लाई करना है, ऊपर वाले डिजिट को नीचे वाले डिजिट से मल्टीप्लाई करना है। ओके, कैसे, 22 Multiply 22। I think ये आपको थोड़ा यहाँ पे हम यहाँ पे हम फोर्टी फोर कर लेते हैं ताकि आपको समझ आ जाए। सो फोर टू ज़ा एट, हमेशा जो डिजिट है वो ऐसे लिखेंगे आप। ओके, फोर टू ज़ा एट एंड फोर टू ज़ा अगेन एट। ओके, ठीक है। अब सेकंड, ये फर्स्ट स्टेप है, this is the first step, मतलब डायरेक्ट मल्टीप्लाई किया दो को चार से, दो को चार से, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई को साथ में ही ऐड कर लेना है। कैसे? फोर टू ज़ा एट, फोर टू ज़ा एट, कितना हो गया सिक्सटीन। इसको लिखना कहाँ पे सिक्सटीन को एक डिजिट छोड़ के, मतलब सिक्स और वन। अब इसको ऐड कर लो, आठ छः आठ एक नौ, तो ये नौ सौ अठाठ आपका आंसर। दोस्तों यहाँ पे कैलकुलेशन करने के लिए समझाने में आपको टाइम लग रहा है, जब आप इसको अपने माइंड से करेंगे, मैं लिख के दे सकता हूँ ये कैलकुलेशन आपकी दस से पंद्रह सेकंड में हो जाएगी। चलो एक और क्वेश्चन ट्राई करते हैं, ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई सिक्सटी फाइव कैसे करेंगे? तो जल्दी जल्दी, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, सिक्स टू जा ट्वेल्व। नाउ क्रॉस मल्टीप्लाई और यहाँ पे साथ में ही ऐड कर लेना है, फाइव टू जा टेन और सिक्स फाइव जा थर्टी, कितना हो गया फोर्टी। तो इसको लिखना कहाँ, एक डिजिट छोड़ के, मतलब ऐसे ऐड किया इसको, कितना आ गया five two six and one. This is our answer. दोस्तों ये कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा फास्ट है और हर टू डिजिट के नंबर पे ये एप्लीकेबल होगा। आपको इसमें जैसे कोचिंग सेंटर में आपको बताया जाता है कि फोर्टी वन से लेके सिक्सटी तक के स्क्वायर उनको ऐसे याद रखो, या ट्वेंटी वन से लेके थर्टी तक के स्क्वायर हैं, इसको डिफरेंट डिफरेंट मेथड आपको बताए जाते हैं। सो आप सभी मेथड को भूल जाइए, इस मेथड को रखिए। ये मेथड बहुत ही ज़्यादा शॉर्ट में है, इजी है और जल्दी समझ आ जाएगा। जो भी आप नंबर ले लीजिए, जैसे मैं यहाँ पे ले लेता हूँ ninety two, ninety, sorry, ninety two multiply seventy two, okay, two two ज़ा फोर, लिखना वैसे ही है टू डिजिट में, नाइन सेवन ज़ा sixty three. Now cross multiply and add up, nine two ज़ा एटीन एंड सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सो इट इज़ थर्टी टू। और इसको यहाँ पे थर्टी टू लिखा और ऐड किया four two three three six and six. So this is our answer immediately. आपको कोई कैलकुलेशन नहीं करने की ज़रूरत है, इसको पहले मतलब जैसे जो आपका स्कूल में करवाया जाता है उसको करने की कोई ज़रूरत नहीं है। चलो कोई और हम, अ, ट्रिक, अ, किसी और क्वेश्चन पे ट्रिक अप्लाई करते हैं, जैसे फोर्टी टू मल्टीप्लाई एटी फोर, तो अब आप इसको ट्राई करेंगे जल्दी जल्दी। फोर टू ज़ा एट, जल्दी जल्दी लिखा, एट फोर ज़ा थर्टी टू। ओके, अब क्रॉस मल्टीप्लाई किया और एडअप कर लिया साथ में दोनों को। फोर फोर जा सिक्सटीन, एट टू जा again sixteen, so thirty two. Thirty two मैंने यहाँ पे लिखा, ऐड किया एट टू तीन दो पाँच और तीन, तो ये हमारा आंसर है। चलो और ट्राई करते हैं। नाइन्टी सिक्स मल्टीप्लाई थर्टी एट, चलो अब आप इसको ट्राई करेंगे। एट सिक्स जा फोर्टी एट, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, क्रॉस मल्टीप्लाई नौ नाइन एट जा seventy two and this is eighteen, आठ दो दस नब्बे, eight four six and this is three. Okay, so this is our answer. चलो अब और कैलकुलेशन करते हैं। ये कैलकुलेशन मैं इसलिए करवा रहा हूँ कि आप इजीली इसको समझ जाओ। फिर आप अपने करना क्या है, <clears throat> पेन लो, पेज लो और शुरू हो जाओ। पंद्रह बीस मिनट के लिए आप कैलकुलेशन करो और स्टॉप वॉच लगा के कैलकुलेशन करो, दूसरे वाले मेथड से, स्कूल वाले मेथड से और इस वाले मेथड से। अगर आपके हाफ टाइम कम लगेगा तो आप मुझे, मैं आपको लिटरली बोल रहा हूँ कि इस कैलकुलेशन में आपको बहुत कम टाइम लगेगा। चलो एक और क्वेश्चन हम ट्राई करते हैं। थर्टी टू सिक्सटी फोर, फोर टू ज़ा एट, सेवन थ्री ज़ा एटीन। सो अब हम नेक्स्ट क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई। पहले हमने डायरेक्ट कर किया, फिर हमने क्रॉस करेंगे। फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व एंड सिक्स टू ज़ा again twelve, this is twenty four, this is twenty four. इसको हमने यहाँ पे लिखना है एक डिजिट छोड़ के, यहाँ से एक डिजिट छोड़ना है। ओके, इसको ऐड किया eight four and this is two, so two zero four eight is the our answer when we multiply किसको, थर्टी टू एंड सिक्सटी फोर को। ओके, सो नेक्स्ट कैलकुलेशन हम ट्राई करेंगे। जो मर्जी कैलकुलेशन ले लो, जैसे टफ कैलकुलेशन लेते हैं, नाइन्टी एट मल्टीप्लाई एटी फोर। चलो क्या करेंगे, एट फोर जा थर्टी टू, नाइन एट जा seventy two, and now we have to cross multiply, nine four जा थर्टी सिक्स, एट एट जा sixty four, so this is already hundred. So अब देखो, अब ये थ्री डिजिट का नंबर बनेगा। तो अब आप बोलोगे कि ये थ्री डिजिट का नंबर बन गया, टू का तो आपने बताया कि ये एक किस यहाँ पे लिखना है, एक यहाँ पे लिखना है। सो इसको कैसे करेंगे थ्री डिजिट को, आपने स्टार्टअप इसका यहीं से करना है। ओके, स्टार्टअप यहीं से करेंगे, एक डिजिट छोड़ के, चाहे आगे तक जितने मर्जी आ जाएं, मतलब zero zero and one. Okay, add किया टू three two and seven one eight. अब आप कैलकुलेटर उठाओ और इसको मल्टीप्लाई करके देख लो, इसका आंसर यही होगा। तो ये बहुत ज़्यादा short trick है। ये आपकी बैंकिंग की कैलकुलेशन, बैंकिंग में पीओ के एग्ज़ाम में, क्लरिकल के एग्ज़ाम में, एसओ के एग्ज़ाम में, जो भी आपके एग्ज़ाम होंगे उसमें ये बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। सो दोस्तों, इस short trick को अपनाओ और अपनी कैलकुलेशन को फास्ट करो। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो ये सब्सक्राइब बटन है नीचे रेड कलर में, उसको ज़रूर क्लिक करें और इस वीडियो के नीचे कमेंट भी करें और इसको लाइक भी करें, ताकि मुझे पता चले कि आप इसके लिए मतलब आपको ये वीडियो पसंद आया। और नेक्स्ट टाइम है इससे कोई और short trick जो कि आपके बैंकिंग के एग्ज़ाम के लिए हेल्पफुल होगा, उस short trick को लेकर आऊँगा। सो जो चलते चलते मैं एक और short trick आपको एक और कैलकुलेशन करके दिखा देता हूँ कि कैसे आपने कैलकुलेशन करनी है। एक सबसे पहले हम छोटे डिजिट की कैलकुलेशन लेते हैं, जैसे 18 एंड 25 इस तरह की, फिर हम बड़े की लेंगे आठ एट फाइव जा फोर्टी। अब नौ, अब ये की एक और ये टू वन जा टू, तो इसको ऐसे नहीं लिखेंगे, इसको लिखेंगे जीरो टू। ओके, मतलब फोर डिजिट में रहना चाहिए नंबर ये। अब क्रॉस मल्टीप्लाई, फाइव वन जा फाइव, एट टू जा सिक्सटीन, सो सिक्सटीन और फाइव ट्वेंटी वन, मतलब फाइव वन जा फाइव और एट टू जा सिक्सटीन, दिस इज ट्वेंटी वन। इसको कहाँ पे लिखना है, एक डिजिट छोड़ के एक और दो, इसको ऐड किया zero five two two four, तो दिस इज आवर आंसर. ठीक है दोस्तों, अब चाहे बड़ी कैलकुलेशन ले लो, ninety six multiply eighty two, six two ज़ा ट्वेल्व, नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू, नौ नाइन टू ज़ा एटीन, एट सिक्स ज़ा forty eight, so this is sixty four. तो सिक्सटी फोर को ऐसे लिखा हमने, इसके नीचे टू डिजिट के नीचे एक डिजिट छोड़ के, सो क्या आंसर आ गया टू फाइव एट एंड सेवन। और हाँ दोस्तों, अगर आपको ये short trick समझ नहीं आ रहा है तो आप ज़रूर कमेंट में लिखें, ताकि इसको मैं दोबारा क्लैरिफाई करके और अच्छे तरीके से इसको बेशक मैं डाल सकूं। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें, और अगर पसंद नहीं आया तो भी इस पर ज़रूर कमेंट करें कि इसमें क्या खामियाँ थी, क्या कमी थी, ताकि नेक्स्ट टाइम मैं आपको इससे इम्प्रूव करके वीडियो दिखा सकूं। सो प्लीज़ हमारे सब्सक्राइब पे बटन पे ज़रूर क्लिक करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे क्या होगा नेक्स्ट टाइम आपको कोई और अच्छा सा वीडियो ला के दिखाऊंगा। सो धन्यवाद दोस्तों।